Banka में आधुनिक पार्क का उद्घाटन। Banka नगर वासियों को पहली बार मिला आधुनिक पार्क। जिलाधिकारी सूरज भगत, नगर परिषद सभापति संतोष कुमार सिंह, एसपी अरविंद कुमार गुप्ता, उप सभापति विनीता प्रसाद ने संयुक्त रूप से फीता काटकर किया इसका उद्घाटन। ज्ञात हो कि समाहरणालय गेट के सामने वर्षों से बेकार पड़ा था यह पार्क। जिलाधिकारी सूरज भगत ने Banka के विकास में एक नई अध्याय जोड़कर बारह लाख सत्तर हजार की लागत से इसका जीर्णोद्धार किया और आज से वह समाहरणालय पार्क हो गया। इस पार्क में भयमुक्त होकर महिला, बुजुर्ग, पुरुष, बच्चे भ्रमण, योगा करके लेंगे अपने स्वास्थ्य का लाभ। इस आधुनिक पार्क में स्वच्छता को ध्यान में रखते हुए आयुर्वेदिक पौधे भी लगाए गए हैं। इस पार्क में लाइटिंग के साथ साथ कैंटीन की भी व्यवस्था की गई। नाश्ता और हर्बल चाय का भी लोग आनंद लेंगे। इस पार्क में कई बम्बू कॉटेज बनाया गया जो उड़ीसा के विशेष कारीगर द्वारा निर्माण किया गया है, जिसकी लागत छः लाख नब्बे हजार रुपया है। इस पार्क को पाँच लाख सत्तर हजार की लागत से इसे सजाया गया। यह पार्क Banka जिला के लिए एक अलग पार्क होगा जो आधुनिक सुविधा से लैस है। यह बातें नगर परिषद के सभापति संतोष कुमार सिंह ने कहा।
यहाँ के पब्लिक के लिए ये पार्क आज से खोल दिया गया और यहाँ की जनता लोग आए और सैर सपाटा करे, योग करे, सब चीज़ का यहाँ पूर्ण रूपेण व्यवस्था जो कमी बेसी है उसको भी हम लोग पूर्ण कर देंगे।
क्या ये Banka के लिए पहली ऐसा है पार्क जिसमें कि लोग योगा वोगा भी सुनेंगे?
हाँ, योगा का भी हम लोग करेंगे, योगा का भी रहेगा जो सुबह में योगा कराएगा और।
भूमि विवाद को शिविर लगाकर किया निष्पादन, कई रैयतों पर नोटिस। जिला अधिकारी के निर्देश पर चलाए जा रहे भूमि विवाद को लेकर जिले के सभी थानों में प्रति शनिवार जनता दरबार शिविर आयोजन कर भूमि विवाद को निपटारा किया जा रहा है। इसी क्रम में चानन थाना अध्यक्ष रविशंकर कुमार के नेतृत्व में सीओ प्रशांत सांडिल की उपस्थिति में शनिवार 28 अगस्त शनिवार को लगाए गए जनता दरबार में जमीन विवाद से संबंधित सात कुल नए मामले आए, जिसका तीन रैयती मामले को निष्पादन किया गया एवं चार मामले को अवलोकन करते हुए नोटिस किया गया। वहीं लंबित पड़े पुराने भूमि विवाद को सरकारी अमीन के हस्तक्षेप पर कड़ी मशक्कत के बीच दो मामले को निष्पादन भी किया गया। उत्पाद विभाग की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर एक ट्रक को शराब के साथ जब्त किया। प्राप्त जानकारी के अनुसार जिला अंतर्गत बौसी थाना क्षेत्र के भंडारी चक के पास से वाहन चेकिंग के दौरान इसे जब्त किया गया। ट्रक पर हिमाचल का उत्तराखंड से शराब लेकर झारखंड आया था, जहां इन्होंने शराब को खाली किया। उसके बाद ट्रक बिहार में जहां शराब देना था उसके लिए निकल पड़े। इसी दौरान सूचना मिलने पर वाहन चेकिंग किया गया, जिसमें पुलिस को देखते ही ट्रक को लेकर चालक भागने लगा। पीछा करने पर चालक भागने में सफल रहा, लेकिन संचालक गुड़गांव निवासी मंजीत शेरावत पकड़ा गया।
उसने ही सारी बातें कही। कहा कि झारखंड में शराब उतारना था, उतार दिया। उसके बाद शराब कहाँ छुपा कर रखा हुआ था, इसकी जानकारी मुझे नहीं थी। जानकारी होती तो इस तरह के कारोबार में हम शामिल नहीं होते। छापामारी अभियान में अवर निरीक्षक प्रमोद कुमार, सिपाही विजय कुमार पंडित, दिलीप कुमार सहित अन्य शामिल थे। गोड्डा प्रखंड के ग्राम नेमोतरी में डायरिया के प्रकोप से बीते दिन दो लोगों की मृत्यु हो गई थी। इसके अलावा लगभग 25 लोग डायरिया से ग्रसित हैं। आज पोड़ैयाहाट विधायक प्रदीप यादव जायजा लेने ग्राम नेमोतरी पहुंचे और मौके पर से ही गोड्डा उपायुक्त गोड्डा सिविल सर्जन को फोन कर तत्काल डॉक्टर की टीम को ग्राम नेमोतरी में कैंप करने एवं शुद्ध पेयजल हेतु तत्काल को कहा एवं इसके अलावा गोड्डा बीडीओ को मृतक के परिजनों को तत्काल सरकारी सहायता करने का निर्देश भी दिया। ग्रामीणों ने कहा कि इस गांव में पीने के पानी का साधन नहीं है, जिस वजह से कुआं का पानी पीने को हम लोग मजबूर हैं, जो आज बीमारी का कारण बन गया है। मौके पर अमरेंद्र अमर, मनीष यादव, इफ्तिखार रसल, वैद्य जी एवं सैकड़ों ग्रामीण उपस्थित थे।
उल्टी और पैखाना दो बार उल्टी हुआ दो बार पैखाना।
कब से हो रहा है? कल से?
कल से।
मानव कल्याण को लेकर 14 पाँच 2021 को दंडी यात्रा पर निकले मनोज कुमार यादव, पिता अनूपलाल यादव, ग्राम जगतपुर बेला, थाना panjwara का। ये पहले तेलडिया मंदिर में रहकर पूजा अर्चना किया करते थे। उसके बाद इन्होंने दंडी यात्रा शुरू कर दी। इन्होंने बताया कि अजगैबीनाथ से होते हुए मंदार परिक्रमा चार बार किए। उसके बाद ग्राम पंचायत औरिया के देहरा गांव होते हुए लवोकर नाथ मंदिर होते हुए कामाख्या तक जाने की मेरी मनोकामना है। आगे कहा, दिन भर दंडी यात्रा करते हैं, फिर रात में फलाहार कर थोड़ी देर आराम कर लेते हैं। शादीशुदा औरत घर छोड़कर रफू चक्कर। प्रखंड बौसी बंधवाकुरा थाना क्षेत्र के सिकंदर पासवान पिता मंगरू पासवान ग्राम धर्मपुर ने बताया कि मेरा पत्नी घर छोड़कर चार आठ दो हज़ार इक्कीस को बिना बताए कहीं चली गई है। काफ़ी खोजबीन के बावजूद भी नहीं मिला। आगे कहा कि इससे पूर्व भी कई बार घर से बिना बताए गायब हो जाती थी। इस बार इनकी लिखित आवेदन बंधवाकुरा थाना में देकर उचित कार्रवाई करने की गुहार लगाई है। वहीं आवेदन के माध्यम से बताया कि मेरा पत्नी गैर लड़का से बात किया करती थी, कोई लड़का ने फोन पर हमको धमकी भी दिया था। वहीं पुलिस हर पहलू पर जांच में जुट गई है। बिहटा के डुमरी रोड से गुप्त सूचना के आधार पर भारी मात्रा में विदेशी शराब के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। बिहार में शराबबंदी है, इसके बावजूद आए दिन शराब से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। वहीं शनिवार को बिहटा पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर बिहटा देवी स्थान डुमरी रोड से दो तस्कर को भारी मात्रा में विदेशी शराब के साथ गिरफ्तार किया है। वहीं इस संबंध में बिहटा थाना अध्यक्ष ऋतुराज सिंह ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि बिहटा देवी स्थान डुमरी रोड में दो तस्कर शराब लेकर आने वाले हैं।
जिसके बाद बिहटा पुलिस ने छापेमारी करते हुए मौके से दो शराब तस्कर को गिरफ्तार किया है, जिसके पास से भारी मात्रा में विदेशी शराब जब्त हुए हैं। वह गिरफ्तार शराब तस्कर की पहचान अमोद कुमार और मुकेश कुमार के रूप में हुई है। वहीं दोनों को आगे की कार्रवाई करते हुए जेल भेज दिया गया। पिछले पंद्रह दिनों से bhagalpur गंगा तट पर खड़ा है मालवाहक। कोलकाता से मोकामा जा रहे पानी वाला मालवाहक जहाज पिछले पंद्रह दिनों से गंगा में पानी के बढ़ने के कारण bhagalpur के मायागंज अस्पताल के पीछे मुसहरी घाट पर खड़ी है। जहाज में कार्यरत दस कर्मचारी पिछले पंद्रह दिनों से जहाज पर ही रह रहे हैं। मालवाहक जहाज के चालक संतानु कुमार ने बताया कि वे सभी मोकामा कोलकाता से पार्ट्स पहुंचाने जा रहे थे। इसी दौरान गंगा के जलस्तर में वृद्धि के कारण संभावित हादसा के खतरे को देखते हुए अधिकारियों द्वारा जहाज पार्क कर देने की बात कही गई थी। अधिकारियों के निर्देश पर पिछले पंद्रह दिनों से वे सभी bhagalpur के गंगा नदी में जहाज लगाकर खड़े हैं और सभी कर्मचारी जहाज पर ही अपना जीवन यापन कर रहे हैं। पशुपति पारस की जान को खतरा, समर्थकों पर आरोप लगाने पर चिराग का पलटवार, सीएम करा ले जांच। केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस ने बिहार दौरे के बाद वापस दिल्ली लौटने के बाद बड़ा बयान दे दिया है। केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस ने कहा कि उनकी जान को खतरा है। इतना ही नहीं, बिहार में उनके संसदीय क्षेत्र पर कुछ लोगों द्वारा उन पर स्याही फेंकी गई थी, जिसको हमला करार देते हुए उन्होंने पार्लियामेंट स्ट्रीट थाने में केस दर्ज कराया है। बढ़ती लोकप्रियता देखकर कराए जा रहे हमले। केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस ने बातचीत के दौरान कहा कि उनकी बढ़ती लोकप्रियता को लेकर उन पर हमले कराए जा रहे हैं, जिससे उनको और उनकी छवि को नुकसान पहुंचे। बता दें कि कुछ दिन पहले पशुपति पारस अपने संसदीय क्षेत्र हाजीपुर के दौरे पर थे। वहां के लोगों का आक्रोश उन्हें झेलना पड़ा और कुछ लोगों ने उन पर स्याही और मोबिल फेंका। इतना ही नहीं, उनके काफिले को काले झंडे भी दिखाए गए थे। खुलकर लिया चिराग समर्थकों का नाम। इतना ही नहीं, पशुपति कुमार पारस ने सीधे तौर पर कह दिया कि यह चिराग समर्थक ही है जो उनकी लोकप्रियता से घबराए हुए हैं, इसलिए वह उन पर हमले कराने जैसी ओछी हरकत कर रही है। सीएम और गृह मंत्री को लिखा पत्र। कथित तौर पर हुए हमले को लेकर केंद्रीय मंत्री ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर सुरक्षा बढ़ाने को कहा है। उनका कहना है कि जिस तरह से उनकी जान को खतरा बढ़ा है, इसके लिए राज्य के सीएम नीतीश कुमार और गृह मंत्री अमित शाह उनकी सुरक्षा बढ़ाए। चिराग पासवान ने किया पलटवार। इस आरोप का जवाब चिराग पासवान ने patna पहुंचने के बाद दिया है। संवाददाताओं द्वारा सवाल पूछने के बाद उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार की पुलिस इस पर जांच करा ले।